Ayodhya एक ऐसी नगरी जिसे कोई जीत नहीं सकता, ये शाब्दिक अर्थ है। भावनात्मक अर्थ, Ayodhya यानी रामलला का जन्म स्थान। अवधि में और दूसरी आंचलिक बोलियों में बेटे को लला कहते हैं और राम यहाँ के बेटे हैं। Ayodhya की तीसरी पहचान एक मस्जिद को लेकर विवाद, जिसके तीन पक्ष हैं। एक पक्ष तो खुद रामलला है, दूसरा पक्ष है निर्मोही अखाड़े का, जिनको मुगलों के बनाए विधान के तहत रामलला के मंदिर की ज़िम्मेदारी मिली थी, और तीसरा पक्ष सेंट्रल सुन्नी वक्फ बोर्ड। मेरे साथ महंत रामदास जी हैं, जो निर्मोही अखाड़े के आचार्य हैं, संत हैं। उनसे बात करेंगे, क्या है ये मतलब मामला कैसे सुलझ सकता है कोर्ट के बाहर, क्या विचार क्या है, पक्ष क्या है। ये बताइए कि मेरे एक जैसे Lallantop में मित्र हैं मुबारक अली, उन्होंने एक दिन एक लेख लिखा कि इस देश के muslim, अगर हिंदू सब कह रहे हैं कि वहां रामलला का जन्म स्थान है और उसके वो आर्कियोलॉजिकल दावे भी दे रहे हैं, उससे भी ज्यादा भावनात्मक दलीलें दे रहे हैं, तो मुस्लिमों को चाहिए कि वो बड़ा दिल दिखाएं और दावा पीछे कर लें। तो फिर क्या ऐसा भी हो सकता है कि निर्मोही अखाड़ा, सारे साधु संत वो भी बड़ा दिल दिखाएं और मस्जिद के लिए कहीं पर स्थान तय कर दें?
पहला नंबर तो उस स्थल पे आज तक कोई मुसलमान नमाज नहीं अदा किया। उनके गवाह में भी है, उनके जो बयान हुए हैं 2002 के बाद से, उसमें किसी भी मुसलमान ने ये नहीं कहा कि मैंने उस स्थल पर नमाज अदा करी। और जहां नमाज नहीं अदा की जाती है वो नापाक भूमि मांगती है। उनके उनके ग्रंथ हैं,
कुरान शरीफ,
कुरान शरीफ और भी, उनमें कहा भी गया है कि हे मुसलमान, ऐसी जगह पर नमाज मत अदा कर कि जो जगह विवादित हो, उसे अल्लाह ताला कभी कबूल नहीं करेगा। तो फिर जब वहां कभी नमाज नहीं हुई तो मस्जिद हो ही नहीं सकती। वो तो बाबर ने तोड़ के बनाया था, आक्रांता के रूप में हमला किया था।
कोर्ट के बाहर की जो सुलह सफाइयों की बात हो रही थी, खुद महंत ज्ञानदास जी और निर्मोही अखाड़े के महंत सारे और जो हाशिम अंसारी साहब थे, उनके बीच तो ये बात हुई थी कि साहब मंदिर भी बन जाए, मस्जिद भी बन जाए।
नहीं नहीं, सुलह किस तरह प्रयास नहीं किए गए, क्योंकि एक हाशिम से कुछ होने वाला नहीं। बॉडी उसमें सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड है, पर्सनल लॉ बोर्ड है, बाबरी एक्शन कमेटी है। जब ये इनके जब वो, वो बड़े उलेमा चाहेंगे जो पार्टी में, तब बात बनेगी। हाशिम का तो एक ऐसे खेला था, हाशिम कुछ उसमें कुछ कर नहीं पाए।
तो अगर कहीं से विचार आता है कि किसी और जगह मस्जिद बन जाए तो आप लोग तैयार रहेंगे उसके लिए?
हाँ, लेकिन उस नाम से न बनाई जाए। बाबर एक आक्रांता था, एक मैत्री मस्जिद बन जाए, क्योंकि Ayodhya में मस्जिद भी बनी है, गुरुद्वारे भी बने हैं, और आपका ये जैनियों के मंदिर बने हैं। तो ayodhya तो हमारा एक संदेश देता है, यहाँ की जो बैरागी परंपरा है संतों की, उसमें अपना तो जात पात सब भेद भुला करके यहाँ तो muslim भी आते हैं मंदिरों में, वो भी भोजन करते हैं, यहाँ से दान लेते हैं, फूल बेचते हैं, प्रसाद बेचते हैं, सब बेचते हैं।
कोर्ट कोर्ट के बाहर क्या फॉर्मूला हो सकता है इस मसले को सुलझाने का?
कोर्ट के बाहर एक फार्मूला है कि मुसलमान अपना वहाँ से दावा छोड़ दें, तभी फार्मूला होगा, और कोई दूसरा रास्ता नहीं, वो दावा छोड़ दें।
एक चीज ये कही जाती है कि यदि muslim आज ayodhya में दावा छोड़ दें, कल को कहा जाएगा कि साहब काशी में भी मस्जिद बनी हुई है, बाबा विश्वनाथ के मंदिर के बगल में, मथुरा में भी मस्जिद बनी हुई है। भारतीय जनता पार्टी का तो नारा भी था कि ayodhya तो झांकी है, काशी मथुरा बाकी है, तो फिर और जगहों पर दावे होने लगेंगे।
और जगहों पर के लिए हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट बना हुआ है, वो चीज़ कोर्ट में हम लोग डिसाइड करेंगे, ना कि आंदोलन करके, संवैधानिक रूप से।
तो ये भी तो कोर्ट में ही है मामला।
तो हम उसको मान रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट में हम गए।
आपने संविधान और कोर्ट का जिक्र किया। 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को जो हुआ वो संविधान की भावना के भी खिलाफ था और कोर्ट के आदेशों के भी खिलाफ।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं। उसमें ये था कि वो बाबर, Babri Masjid के नाम से था और वहाँ वो कलंक की निशानी थी। उस दिन जो हुआ वो इतिहास का बहुत बड़ा काम हुआ, क्योंकि एक कलंक मिट गया। तमाम देशों के राजाओं ने जब वो आज़ाद हुए तो उनकी इमारतों को ढा दिया, इतिहास है। रानी विक्टोरिया के यहाँ बना हुआ था, उसको तुलसीदास जी की वो स्मारक बनाया गया।
जैसे आप ये बात कह रहे हैं, एक डेढ़ दशक पहले जब अफगानिस्तान में तालिबानियों का शासन आया तो उनके शासन में जो बामियान में बुद्ध की बड़ी-बड़ी गुफाओं में मूर्तियां बनी थी, उनको तोपें, तोप से गोले बरसा बरसा के क्षतिग्रस्त कर दिया गया। तो बड़ी आलोचना हुई इसकी कि साहब कोई पुरानी चीज़ है, थोड़ी सहिष्णुता दिखाई जानी चाहिए। तो आप कह रहे हैं कि मस्जिद कलंक थी, उसको ढहा दिया गया, लेकिन जो ढहाना था वो कानून के तो खिलाफ था ना, इसीलिए मामला कोर्ट में गया।
नहीं, कोर्ट में तो गया, लेकिन वो उस पर करोड़ों करोड़ों हिंदुओं की आस्था थी कि रामलला की जन्मभूमि है, और उसको बाबर ने ढहा दिया था। और छिहत्तर बार हिंदुओं ने मस्जिद को ढाया, एक बार थोड़ी, वो उन्नीस सौ चौंतीस में भी ढाई गई है मस्जिद, इतिहास है उसमें, पढ़ लीजिए जी।
तो चौंतीस के बाद फिर, फिर बना दी गई।
हाँ, फिर अंग्रेजों ने बनाया, मुसलमान तैयार थे कि वो बाबर गया, वो जाने दीजिए, हमको हिंदुओं को मिल करके रहना है, हम लोग ayodhya में मंदिर स्थापना करेंगे। तो उन्होंने ayodhya के हिंदू और मुस्लिमों से चौरासी हजार रुपये दान लिया, टैक्स लिया, कर लिया, फिर बनवा दिया। अंग्रेजों ने बनवाया, मुसलमानों ने बनवाया।
नहीं नहीं, सब लोगों ने टैक्स दिया मंदिर के लिए, उन्होंने मस्जिद बना दी।
उन्होंने कहा कि उसको क्यों गिराया गया, हम टैक्स लेंगे। तो उन्होंने टैक्स लिया यहाँ की जनता से, कर लिया, चौरासी हजार रुपये उसका पेपर है। और उन्नीस सौ चौंतीस में फिर उन्होंने बनवा दिया।
तो इसका कोई महाराज जी ऐतिहासिक साक्ष्य है कि मस्जिद पहले भी ढहाई गई थी?
हाँ इतिहास है, हमारे पास है।
कहाँ पर है?
देख है उसमें, हाँ है, उसके कागज हैं, मुकदमा चला उसमें, और क्या उसका दस्तावेज है जो दंड दिया ayodhya के लोगों ने।
नहीं, मतलब ये इतिहास तब तो तब भी मस्जिद जो है वो ऐसी भीड़ ने ढहा दी थी।
ऐसे इससे भी अधिक भीड़ थी। जालपा नाला में गौकशी हुई, हिंदू उग्र हो गए, परिक्रमा चल रही थी। उन्नीस सौ चौदह समय परमहंस जी जिंदा थे, रामचंद्र परमहंस जी एक अधिकारी थे यहाँ के, जो तपस्वी छावनी है, आप पता कर लीजिए, तपस्वी छावनी है रामघाट पे, उसके अधिकारी जी थे, हमारे अखाड़े के महंत थे उस समय, नरोत्तम दास जी। तो, तो उसको तो हम बार बार हिंदू कहता है, हमारा मंदिर छिहत्तर बार हमले हुए, एक बार थोड़ी ढाए गए। वो बनाते थे, हम हिंदू समाज गिराता था, क्योंकि उसको रामलला का जन्म स्थल माना गया। करोड़ों करोड़ों हिंदुओं की जहाँ आस्था हो, तो हम लोग उस स्थान को प्रधान मानते हैं। हमारे उसमें बताया गया करोड़ों विश्वा जमीन हो, लेकिन जहाँ रामलला पैदा हुए उस, उस जमीन को हम पूछते हैं। हमें सड़सठ एकड़ से मतलब नहीं, हमको उस स्थल से मतलब है जहाँ राम का जन्म हुआ। राम की जन्मभूमि दू, दूसरी जगह नहीं हो सकती, एक ही बार हो सकती।
कई लोग ये कहते हैं कि राम जन्मभूमि आंदोलन के उभार के साथ देश में उग्र हिंदूवाद फैल गया और मुस्लिमों के खिलाफ जो अल्पसंख्यक हैं इस देश में हिंसा बढ़ गई। जब लाल कृष्ण आडवाणी ने रथ यात्रा निकाली तो कई जगह पे दंगे हुए, उसके बाद जब Babri Masjid ढाई गई उसके बाद कई जगह दंगे हुए और उसमें कई लोग मारे गए, दोनों ही पक्षों के लोग। तो आपको ऐसा नहीं लगता है क्या कि ये मंदिर आंदोलन के चलते सांप्रदायिक वैमनस्य बहुत बढ़ रहा है हिंदुओं और मुसलमानों के बीच में?
उसीलिए तो सभी को आगे आना चाहिए, उनके भी तो धर्मावलंबी हैं, वो भी हमें ayodhya में बैठक करें, एक सम्मेलन करें, हम लोग उनके स्वागत में, लेकिन रहीम और रसखान की तरह बन के, बाबर की आक्रांता बन के नाम है, बाबर की तरह नाम है, गजनवी की तरह नाम है, मोहम्मद गोरी की तरह नाम है, रहीम और रसखान की तरह है। रहीम भी भगवान की भक्ति किया है, रसखान भी ने किया कि मानुष हो तो वही रसखान, बसों ब्रज गोकुल गांव की ग्वार। उसने ये नहीं कहा कि मैं मक्का में जन्म लूं, उसने उस वृंदावन की धरा को चुना। प्रेम था, कृष्ण और राम में मानवता का संदेश दिया, शिवरी को गले लगाया है, जटायु की अंतिम क्रिया किया, पिता की नहीं कर पाए लेकिन जटायु, जटायु की धूरी जटाओं से झारी। ऐसे हम राम की धरती में रहते हैं। राम ने प्रेम सिखाया, ayodhya में कभी युद्ध नहीं हुआ, कोई वध नहीं हुआ। आज ayodhya के में तमाम तरह के मुगल काल में नरसंहार हुए, तो वो ayodhya कभी माफ नहीं करेगी ऐसे आक्रांता को।
चूंकि ayodhya की राजनीति में धर्मगुरुओं का बहुत स्थान रहा है हमेशा से ही, और ऐसा कहा गया कि जो समाजवादी पार्टी के विधायक हैं पवन पांडे, उनको आपका आशीर्वाद मिला हुआ था और उन्होंने जो राजनीतिक तरक्की की उसमें आपका सहयोग था। क्या है इसका सच?
अच्छी बात है, युवा थे, काम किए भी थे, काम करते थे, लेकिन बाद में उनकी चूंकि पार्टी की नीति अच्छी नहीं थी, तमाम दंगे हो गए, यहाँ तक कि फैजाबाद में दंगा हो गया
किस मसले पे दंगा हुआ था फैजाबाद में?
दुर्गा पूजा में, और एक महीने कर्फ्यू लगा रहा। यहाँ कभी दंगा आज तक हुआ नहीं, ढांचा गिरा तब भी दंगा नहीं हुआ था, और एक मूर्ति और करके और मुस्लिमों ने दंगा कर दिया, मूर्तियों पर पथराव किया, आगजनी की, एक महीने कर्फ्यू लगा रहा।
ये कब की बात है, किस साल की?
ये, ये बता रहे हैं आपका ये, ये 10 अक्टूबर 2012, जिस समय सरकार बनी उसी के 4 महीने बाद।
आपको अखिलेश यादव ने लखनऊ बुलाया था ayodhya के विकास पर बात करने के लिए, क्या मीटिंग रही, क्या बात क्या हुई?
हम 16 अक्टूबर को गए थे, उन्होंने बताया कि ayodhya को एक पैकेज दिया जाए और हम ayodhya का चाहते हैं कि डेवलपमेंट हो। उस तरह से हुआ नहीं, कहा तो उन्होंने। अब उसमें किसकी कमी रह गई, या यहाँ का मंत्री पैसा नहीं ला पाए, मतलब यहाँ तक कि राम की पैड़ी दूषित हो गई, एक गेट भी बन रहा था वो भी अधूरा रह गया। तो यहाँ तो हमने नहीं देखा कुछ विकास हुआ। तमाम सीवर लाइन बड़ी वो अभी जैसे पड़े हुए हैं, अभी चालू भी नहीं हुए हैं, 5 साल हो गए, सब जगह ayodhya की गलियां खुदी पड़ी। इससे हम नहीं चाहते हैं कि इस तरह थोड़ी विकास हुआ। तो इन यह है कि इस तरह की सरकार हो कि जिनका शासन अच्छा हो, ऐसा विधायक हो कि जिसका जो है शासन जिसमें राष्ट्रीयता हो।
अच्छा, एक बात बताइए, एक आखिरी सवाल। जैसे मैं देख रहा था कि चुनाव चल रहे हैं, कई muslim धर्मगुरुओं ने किन्हीं पार्टियों के पक्ष में फतवे जारी, फतवे नहीं, अपनी अपील जारी की, तो आपके पास भी कई राजनीतिक दलों के प्रतिनिधि आते होंगे, तो आपने क्या किसी के पक्ष में अपील जारी की है?
नहीं, हम लोग अपील नहीं जारी करते। जो लोक मांगलिक सरकार हो, जो सबकी सुने, जैसे मोदी जी ने कहा कि सबका साथ सबका विकास, तो वो आप इशारों में समझ लीजिए कि हम लोग उन्हीं के साथ।
अरे, आपने तो सीधे ही कह दिया इशारों में कैसे। तो आप लोगों को ऐसा नहीं लगता कि मान लीजिए आप एक दल की पैरोकारी कर रहे हैं, किसी दूसरे दल की सरकार आ गई तो उतना मदद नहीं रहेगी शासन की तरफ से आपको लोग?
नहीं नहीं, ऐसा नहीं। सब यहाँ का जो समाज है, संत समाज, वो राम भक्त वाली पार्टी को ही लाएगा, क्योंकि एक बार चूक चुका है वो, यहाँ पर उनकी कोई सुनता नहीं है, कोई धार्मिक अनुष्ठान में कोई भाग नहीं लेता, किसी तरह के धार्मिक आयोजनों के लिए फंड नहीं आता है। जैसे उन्होंने कहा कि चार वो अभी उन्होंने हज हाउस बनाया, आप लोगों ने लिखा होगा 1400 करोड़, तो क्या चार धाम यात्रा हाउस बना भवन, चार धाम यहाँ के संत करते हैं, तो उनके लिए भी तो ayodhya में या दिल्ली में बनाना चाहिए।
जी, गाजियाबाद में। वो ये कह रहे हैं कि हमने तीर्थयात्रियों के लिए भी योजना शुरू की, हिंदू तीर्थयात्रियों के लिए,
नहीं, की है लेकिन किया नहीं,
मतलब ऐलान किया है, असल में नहीं हुआ।
किया नहीं, किया नहीं जी।
आचार्य बता रहे थे कि लोक मंगलकारी सरकार होनी चाहिए। समाजवादी पार्टी के विधायक और मंत्री से अपनी नाराज़गी की या अपनी असंतुष्टि की वजह भी बता रहे थे और ये भी बता रहे थे कि इस मसले का उनके लिहाज से हल क्या है। एक और सवाल और उसके जवाब की तलाश में The Lallantop डॉट कॉम और फेसबुक चुनाव की टीम निकलेगी। बने रहिए हमारे साथ। मेरा नाम सौरभ द्विवेदी, कैमरे के पीछे Rajat Sain. शुक्रिया।